मेरा सब को शुब काबनाई और अब मैं आप से कुछ बात करना चाहूंगी इसके बारे में बाई कवी रामभकतनेगी एक बहुत ही अच्छे और स्वार्थीन इंसान है जिनों ने हम कवीयों को इतना बड़ा स्थान दिया भगवान इनका जो भी सोच है जो भी ये आगे के लिए सोच रहे हैं उसका पूरा का पूरा मिशन पूरा करें और आज मैं आपको अपने कुछ कवीताएं सुनाऊंगी कवीता लिखना मैंने 95 से शुरू किया वैसे तो जब मैं छोटी थी तब भी चोटी मोटी कवीताएं मैं लिखती थी लेकिन जो असली मेरा चपना शुरू हुआ और मेरा जो भी हुआ वो 95 से स्टार्ट हुआ मेरा जब मैंने अपने स्कूल में लिखा तब भी मेरी प्रथम रचनाय आई और कुछ रचनाय तो मेरे पास अभी है ही नहीं लेकिन जो भी रचनाय मेरे पास हैं उनमें से मैं जिन रचनाओं को पसंद करती हूँ वो रचनाय मैं आपको जरूर सुनाना पसंद करूँगी मैंने थोड़ी गजलें भी लिखी हैं, थोड़ी छोटी-छोटी कविताएं भी लिखी हैं, तो उनको मैं आज आप से साझा करूँगी सबसे पहले तो मैं ये बात कहना चाहूँगी कि कविता है क्या बहुत बड़ी कोई बात आपके मन में आई है तो उस बात को बहुत संख्शिप्त रूप में रखना और फिर दूसरों से कहना बहुत ही सुचारू रूप से वही हमारी कविता है तो आज मैं जो कविता आपके सामने रख रही हूँ वो है सरव प्रत्म मेरी सरव प्रिय कविता शहीद की माँ और ये मेरे साथ घटित हुआ था जब हम लोग यहां से पॉटा साइब गए तो पॉटा साइब जाने के बाद वहां पे कुलदीप सिंग जी की मदर जो थी वो अपने आंगन में आंगन लीप रही थी और उन्होंने हमें देखा और उस रात हमने उनको सम्मान देना था जब उन्होंने हमें देखा तो जो उनकी स्थिती थी उस परिस्थिती को मैंने अपने शब्दों में बया किया है तो मैंने लिखा है शहीर की मदर एक बुढ़िया आंसुओं से आंगन लीप रही थी इक बुढ़िया आंसुओं से आंगन लीप रही थी आसमान रो रहा था धर्ती काप रही थी बेजान लाश बनी वह बेजान लाश बनी वह खुद को ढो रही थी नजाने धर्ती में किसको ढून रही थी आहट पर मेरी उसने दो नएंग जो उठाए उन कश्तियों में मानो पूरी दुनिया डूब रही थी इन सरहदों ने उनका सब कुछ निचोड लिया था बुढ़िया किसकी बाट जो रही थी एक मा की लाज खातिर दूजी मा व्याकुल हो रही थी नजाने कितने लहु लुहान चहरे वो इन आसुओं में धो रही थी ये तो थी मेरी पहली कविता और अब मैं दूस्ती कविता आपको सुना रही हूँ नहीं लिखनी मुझे कविता नहीं बाधने जजबात शब्दों में नहीं बाधने जजबात शब्दों में दुखाने नहीं हैं मुझे इन नादान अक्षरों के दिल बहुत हो चुका ठक गई मेरी आखें मुझे इंतजार करना तुमारा सिर्फ तुमारा जिन्दगी की नाव में यादों की पतवारों के साथ जिन्दगी की नाव में यादों की पतवारों के साथ उस जल पर जो तुम्हें प्रिये जिसकी लैरों में वो उतार चड़ाव जो तुमने दिये जिन पर चड़ना तो बहुत अच्छा लगा उतरने पर विछोब ले जाएं हमें उस किनारे जहां इंतजार हो नाओ का उस पार जाने के लिए और अब मैं आपको अपनी एक और कविता की और ले जाती हूँ अच्छा लग रहा है मेरे को इस वक्त अपनी कविताएं कहना जब हम लड़कियां अपने घर जाती हैं तो बहुत याद आती है अगर हमारे घर में हमारे माबाप नहीं रहते तो मैं भी अपने पापा से बहुत अटैस थी जब मैं गई उनके मरने के बाद तो मैंने क्या महसूस किया वो मैं इस कविता में मैंने लिखा है याद बर्सों बाद पीहर की दलहीज बर्सों बाद पीहर की दलहीज भर आई आखें सोच बे सुध सीड़िया चड़ना पापा के गले लग रो देना हर एक का उनके आदेश पर गिर्द घूमना खूंटी पर टंगा काला कोट मेज पर चश्मा एश्ट्रे घर के हर कोने में रौबीली गूंच आज घूरती आखें रिष्टों को निभाती आवाजें समझती बेटी को बोज हर तरफ पराया पन एक आवाज बुराती जोडती उस पराई घर से पापा बुआई है और अब मैं आपको एक अलग सी दुनिया में ले चलती हूं कि हम कभी-कभी अपने साथी से क्या उमीद कर वैठते हैं तो मैंने ये कविता लिखी जिन्दगी की सांज में इक राग छेड़ कर जिन्दगी की सांज में इक राग छेड़ कर मुझे चुल्ले के पास अपनी कंबली में बिठा लेना छोटी-छोटी लकडियां मैं लगाती जाओंगी ताकि तुमारी सांसों की गर्महट का एहसास होता रहे मुझे बड़ी लकडी सिरफ तुम ही लगाना शायद मुझे नीद आ जाए तुमारे सीने से लगकर तृत हो जाए वो पिपासा जो ताउम्द तुमारा सानिध्य ढूंडती रही जरूर अंकित करना मेरे लबों पर एक चुमबन जो बड़ी लकडी के राख होने तक मुझे गर्महट देता रहे और अब हम चलते हैं एक ड़नदी के पास एक बार मेरा रहना का जाना हुआ तो हम लोग रायनोकार से वापस आ रहे थे और अक्सर पूलों के नीचे से बजरी, रेता उठाते रहते हैं लोग तो हम भी गुमने गए थे तो वहाँ पे एक ट्रक लगा हुआ था और कुछ मज़दूर लोग जो थे वो उसमें छोटे मोटे पत्थर भर रहे थे उन सब को देखने के बाद जो मेरे दिल में आया और मैंने घरा के जो अपने कागज पे उतारा वो ये है नदी के पत्थर एक शाम एक बाबू एक शाम एक बाबू नदी के तट पर खड़ा निहारता रहा नहाते पत्थरों को सफेद गोल गोल पत्थरों पे अड़ा आदेश दे फटे हाल पिंजर शरीरों को ट्रक पर विजवा देना सुनसान तट से टला सुन ये आवाज सुन ये आवाज पत्थर थर्रा गए थे फुस फुसाई गुहार की की बीच में बड़े पत्थर ने पहली बार बड़े प्यार से बात दी चुन लिये गए हो विजवा दिये चाओगे किस-किस बंगले की शान तुम कहलाओगे चीखों से नदी गूँच गई चीखों से नदी गूँच गई रोए बड़े चोटे सब मिलकर सब पत्थर गले लगकर सोच कल लाखों प्रहारों को सोच कल लाखों प्रहारों को हजारों टुकडों को होंसला दिया बड़े पत्थर ने विदाई दर्दनाक हो थी विदाई दर्दनाक हो उठी सिसका बड़ा पत्थर वियाज पर भी आज बिंडम बना सब कुछ देखते देखते ट्रक नन्ने मुन्नों का दूर अति दूर दूर अति दूर हो गया आप यकीन नहीं करेंगे कि जब भी कभी मैं ये कविता पढ़ती हूं तो मेरा मन भी भराता है और मेरी आँखें भी भराती है और मुझे ऐसा लगता है कि ये जो पत्थर थे ये उन बड़े पत्थरों के बच्चे थे दोते पोते थे और इनको कोई ले गया मैंने ऐसी कविताओं के बाद कुछ छोटी कविता हैं भी लिखी हैं जैसे मेरी एक कविता है तस्वीर और मैं आपको सुनाना चाहूंगी नजने क्यों चुपचाप जड़ सी खड़ी जला गई तुम्हारी तस्वीर खत अतीत की धरोहर जी भर उलाया सांतोना दूर रखी विडम बना जला नहीं पाई जला नहीं पाई तस्वीर दिल के कोने की जो हर वक्त हिलाती है मेरा अस्थित्व अब है एक और छोटी सी कविता कितनी खतरनाक अर्मानों की कैद हर जवाब में खामोशी हर जवाब में खामोशी बूल जाना वो सब कुछ जो हुआ कभी आसुओं में भी मुस्कुराना वा आहें मिला देना खिर खिला कर हसने में कितनी खतरनाक अर्मानों की कैद हर जवाब में खामोशी सारे इल्जाम सिर्पर डे खुद को मिटाना और अब चलते हैं किसी और तरफ आपको एक और कविता सुनानी है और वो मेरी कविता जो है जाने से पहले जाने से पहले जाने से पहले जरा ध्यान से देख लेना तुमारे दिल के आंगन में मेरे प्यार के पोरों के निशातों नहीं रह गए जाने से पहले जरा ध्यान से देख लेना तुमारे दिल के आंगन में मेरे प्यार के पोरों के निशाथ तो नहीं रह गए पोच देना दो बून्ध आसों से पोच देना दो बून्ध आसों से फिर भी न पूछे तो इतनी जोर से मत पोचना की खरौंच आ जाए तुमारे दिल पर ढाप देना यादों की उस चादर से जिसे ओड़ कर हम और तुम उस बड़े पत्थर पर बैठेते कवी एक और मेरी कविता है सोच असल में मैं यह सोचती हूँ कि जो हमारी सोच होती है जो भी हम सोचते हैं उस सोच से ही हमारा आगे सब कुछ बनता है तो अगर हम अच्छी सोच सब लोग मिलकर रखें तो उस सोच से हमारा देश हमारा गाओं हम जहां रहते हैं वो सारी जगा सही हो सकती हैं तो सोच है सोच व्यक्तिगत न होकर सामूहिक हो जाए सोच व्यक्तिगत न होकर सामूहिक हो जाए समूह उसे समाज को समाज राष्ट को राष्ट विश्व को सौंपे वो जन हीत में लगा दे तो सोच सोच नहीं सर्वोच भी नहीं बंदनिय हो जाती है क्योंकि हम कोई भी काम उस से कर सकते हैं अब मेरी एक और छोटी सी कविता है पग डंडियां पग डंडियां रास्तों का हाथ पकड़ पग डंडियां रास्तों का हाथ पकड़ शड़क तक आती है शड़के हमें विश्व के कोने कोने तक ले जाती अफसोस नजर नहीं आता असोस नज़र नहीं आता कोई पत जो इनसान को इनसान से मिलाए और इनसानियत से बचाले इस विश्व को विनाश शील अन्होनी से अब एक कविता ये मेरी विपाशा में छपी थी और इसका काफी मेरे पास आउटपुट आया था बहुत छोटी कविता है और एक कवित से जरूर समझेगा वो लड़की पकड़ कर मा की अंगुली गसीतना खुद को बीच बाजार गुडिया हे तुग नपाकर लंबे लंबे टेसु बहाना याथ है मुझे आज खरीट सकती हूँ सारे खिलाने पर लाओं कहां से मैं वो लड़की तो यह मैंने कुछ कविताय लिखी थी यह मेरी बुक भी पब्लिश हुई है और इस बुक का नाम है काव्यकुंच और अब मैं आपको थोड़ा सा ले चलूंगी कुछ वक्त मैंने कुछ घजलें भी लिखी है जिन में से मैं आपको एक दो घजलें अपनी सुनाना चाहूंगी तो यह गजले मेरी डेडियो स्टेशन शिम्ला पर गाई गई इन में से दो तीन गजले मेरी धरमदत सैगल जी ने गाई जो कि अब इस संसार में नहीं है और पिछले साल हमें चोड़के चले गए और जो गजले उन्होंने मेरी गाई है आज वही दो तीन गजले में आपको सुना रहे हूं क्योंकि इन गजलों के साथ मुझे हमेशा उनकी याद आती है एक मेरी पहली गजल है इस जिन्दगी में आज कमी तो जरूर है ये वक्त का सितम है कि वो हमसे दूर है ये वक्त का सितम है कि वो हमसे दूर है उनके ही दम पर बनी हो मैं फनकार उनके ही दम पर बनी हुँ मैं फनकार इस बात का मुझे यकिनन गरूर है मिलकर क्यों बिछड़ना होता है यहाँ जिन्दगी रूबरू हुई लगा यही दस्तूर है जिन्दगी रूबरू हुई लगा यही दस्तूर है यादों में तेरी चिराग बुझ न जाए आज उतर रहा जवानी का सुरूर है किस कदर किनारा काटा उसने शबनम हम हाथ पसारे खड़े रहे वो कितना मगरूर है और एक मेरी और गजने कुछ करम कीजिए कुछ करम कीजिए यह नहां में एक फंक्शन के अंदर भी उन्होंने गाई थी और रेडियो स्टेशन पे भी गाई थी कुछ करम कीजिए कुछ रहम कीजिए अपनी आदों में हमको रकम कीजिए दर्मियां बीच कुछ भी न रहे शबनम वक्त जाए नहीं फैसला कीजिए हम समेटे समंदर चले जा रहे मिलके इक बार हमको रुला दीजिए शमा खुशियों की जलती नहीं है कहीं फूक से अपनी उसको भुजा दीजिए कब मिले हैं जमी आसमाए शबनम अपने हाथों से चादर उड़ा दीजिए ये उल्फत है ये उल्फत है जहन क्या करेगा यहाँ ये उल्फत है जहन क्या करेगा यहां दिल तो मिटता नहीं जा मिटा दीजिए नीद आती नहीं फूलों पर भी हमें दूप बन करके शबलं मिटा दीजिए और एक और मेरी कविता है जो मैं आपके सारी गजल है जो मैं आपके साथ सांचा करना पसंद करूँगी खत लिख रही हूँ खत लिख रही हूँ अहदे महबबत को तोड़के खत लिख रही हूँ अहदे महबबत को तोड़के कागस पे आंसुओं की जगा छोड़ छोड़के खत लिख रही हूँ अहदे महबबत को तोड़के कागस पे आंसुओं की जगा छोड़ छोड़के कल रात गजल लिखने बैटी तेरे नाम से कल रात गजल लिखने बैटी तेरे नाम से अलफाज सामने खड़े थे हाथ जोड़ जोड़के ये दास्तानी इश्क भी कितनी तवील है जिसे पढ़नी पढ़ी है वर्क मोड़ मोड़के और वक्त ऐसा भी आया है जीस्त में जिसमें जिन्दगे और वक्त ऐसा भी आया है जिस्त में दोस्त मिलते हैं मगर मोड़ मोड़के दोस्त मिलते हैं मगर मोड़ मोड़के पशे मा क्यों है मेरे दिल को तोड़के पशे मा क्यों है मेरे दिल को तोड़के मैं तो चली जाओंगी तेरा शहर चोड़के और इससे पहले कि मैं अपनी घजलों की भूख बंद करूँ इसमे से एक और थोटी सी घजल चुना देती हूँ आपको इन्तजार जिन्दगी का करते करते, मौत भी ना आई हमें मरते मरते, याद आया हमें जो बार बार, बुला रहे उसे हम डरते डरते बुला रहे उसे हम डरते डरते, हर दर्द नहीं डर्द इश्क का, हर दर्द नहीं डर्द इश्क का एहसास होता, करते करते, खलिश इक दिल मेरा गईश अब नम, भरेंगे जख्म अब बरते बरते, बरते तो ये मैंने अपनी किताब में से आपको 3-4 गजले सुनाई है और मन तो कर रहा है कि अभी एक दो और सुनाओ चलो फिर पता नहीं मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा तो मैं आपको एक दो और सुनाती हूँ एक मेरी गजल है न दिल में कोई तस्वीर थी न आँखों में कोई ख्वाब था न दिल में कोई तस्वीर थी न आँखों में कोई ख्वाब था गुजरी हूँ जिस गमे दरिया से वो उल्फत का एक सहलाव था वो उल्फत का एक सहलाव था कह डाला नजरों से बहुत कुछ कह डाला नजरों से बहुत कुछ दिल हाले दिल हाले राज कहने को बेताब था वो कली भी सूख गई एक दिन गरूर से भरा जिसका शबाब था नजदी कियां दूरियां बनी मैं एक संग वो महताब था जिन्दगी से कैसा शिक्वा शबनम जिन्दगी तो एक टूटा खौब था और जब मैंने ये बुक लिखी थी तो बुक में पता नहीं मेरे दिल में क्या आई तो मैंने ये जो मैं आपको चार लाइने सुनाऊंगी इसके बाद मैंने अपनी ये बुक आगे नहीं बढ़ाई एक सफा था एक सफा था जला दिया हमने एक सफा था जला दिया हमने एक तमन्ना को दफना दिया हमने तेरे दर्द में अश्के गम पीकर राज गम छिपा लिया हम जहन रोया तमन्ना पाने की लेकर उसकी बेरुखी को बेबसी बना लिया हमने खलिश से फूलों की बचे रहे वो दामन कांटों से बचा लिया हमने खलिश से फूलों की बचे रहे वो दामन कांटों से बचा लिया हमने सरे बस्म जीस्त से विदा किया शब्णम सरे बस्म जीस्त से विदा किया शब्णम खुश रहो दिल को समझा लिया हमने तो ये मेरी कुछ गजलें थी जो मैंने बहुत पहले लिखी दो हजार दो दो हजार दो के बाद फिर मैंने गजलें लिखनी थोड़ी बंद कर दी और उसके बाद फिर कविताओं का दौर रहा और कुछ कविताओं मेरी काफी मश्कूर हुई है और आपको आज एक बाद साजा करना नहीं भूलूँगी कि मेरे पास मेरी कोई भी कलेक्शन आज तक ऐसी नहीं है जो चपी नहीं हो और कम से कम भी अगर चपी होंगी तो धाई हजार से उपर मेरी कविताओं और गजलें चपी हैं और तीन सो तक लगू काथाएं मैंने लिखी हैं तो बीच मैं आपको एक छोटी सी लगू कता सुनाती हूं और उसके बाद फिर मैं आपको अपनी कविताओं सुनाती हूं जो मैंने अभी लिखी हैं मेरी एक लगू कता मुझे बहुत प्रिये हैं कि एक बहु आई घर में तो जब लड़के की शादी रखी जाती है तो हमारी बहुत ज्यादा उमीदें होती हैं उस लड़की से और लड़के से भी होती है कि नई बहु ने आना है अब ये होगा वो होगा तो एक मा बहुत कुछ सोच दिया उसके बारे में तो मा ने अपना बच्चे उस बच्ची के लिए सारे कपड़े सब गयने सब कुछ बना के रख लिए और जब वो आई तो उसको मुँ दिखाई में एक कंगन दिये और कंगन देखे उसने उसको क्या कहा कि पिटिया ये कंगन मुझे तुम्हारे पती की दादी ने दिये थे मतलब मेरी सास ने दिये थे और मैंने कुछ दिन ये पहने बहुत भारी थे तो कभी-कभी मैं पहनती थी और अब मैं ये दरोहर तेरे को दे लिए बहु ने वो कंगन ले लिए ले लिए और पहन भी लिए उसके बाद उसने अपना घर का काम शुरू कर दिया और वो कंगन उसने रख दिये अपनी अलमारी में तो करवा चौत आया जब करवा चौत आया तो मा की ये बड़ी तमन्ना थी कि अब जो हमने इसको गहने दिये थे जो इसको कपड़े दिये थे अच्छे वाले और उनके साथ ये ये वाले कंगन पहने तो उन्होंने उसके कमरे में जाके उसको बोला कि आज तेरा पहला करवा में लेच आते हैं और बिटा तु निकाल के वह कंगन लेके और वह कंगन आप पहन हैं तो लड़की एकदम सक्पका गई और उसने क्या किया अपनी मां को अपनी सास को एक संट दिखाती है और कहती मां मैंने तो कंगन तुड़वा दिये और मैंने ये सेट बनवा लिया तो आप सोचिए उस मा की भावनाएं किस तरह से हुई होगी जिसने बरसों उसे संभाल के रखा था क्योंकि वो एक खांदान की दरोखर की कभी कभी हमें ऐसी चीजों से भी बहुत प्यार होता है तो अब हम घूब फिर के फिर एक कविता पर आ जाते हैं तो छोटी-छोटी मैंने ऐसी लगू-कताई काफी लिखी और आपके साथ एक बात और सांजा करूंगी कि मैं चार सल गुजरात में रही तो मैंने अपनी अपने कविताओं को और अपने इन लगुगताओं को गुजरात में गुजराती में ट्रांसलेट किया और फिर मापे कच्छ मित्र निकलता है तो तीन साल तक लगातार मेरी ये लगुगताई वहाँ पे निकली जिसकी मुझे बहुत खुशी है यहां तो सब मेरे अपने कबिला वहां में स्कूल में पढ़ाती थी तो अभी हमारे घर में आता भी नहीं था अख़वार तो बच्चे आके बता देते थी कि मैडम आज आपकी कहानी आई छे तो बहुत अच्छा लगता था फोटो के साथ वहां कहानी आती थी मेरी तो आज मैं फिर इस रेडियो वाल कुछ ऐसी बाते हैं जो हम अभी मीडिया पर नहीं कर सकते लेकिन एक लेखर के लिए यह सब कुछ बहुत बड़ी बात है तो अब मैं कविता पर आती हूं क्योंकि मेरे पास इतना भी टाइम नहीं है तो अब मैं अपनी दो-तिन कविता हैं जरूर सुनाना चाहूंगी एक मेरा गाउं क्योंकि दहां में रहती हूं यह मेरा चोटा सा गाउं है और मैं इस गाउं को बहुत प्यार करती हूं तो मेरी कविता है मेरा गाउं मुर्गे की बांग गायों के रमभाने से जहां सुबा होती है वह मेरा गाउं है आज भी सिर पर पल्लू लिए कोने के ताउ के पाउं छूकर निकलती बहुए वो मेरा गाउं है जहां आज भी अंटी अंकल नहीं, चाचा चाची, ताई ताउ, मामा मामी, दादा दादी, नाना नानी के रिष्टे, जिन्दा हैं, वो मेरा गाव है पैकेट का दूद नहीं, मक्कर नहीं, पीजा नहीं, बर्गर नहीं, जहां गाव भैंस का दूद, शुद, साक, सब्जी, घी, सब बाट कर खाते, वही मेरा गाव है सुबा उठते ही सारा शहर, बारी-बारी आवाज लगाता, कभी सूट ले लो, चादर ले लो, गैस ठीक कराओ, कुपकर ठीक कराओ, पुराना सामान दे कर नया ले जाओ, मशीन ठीक कराओ, ताजी सबजी ले लो कि आवाजे आती, वही मेरा गाव है, एक आवाज सुन इकठे हो जहां, बल फरेब से का कोई प्रश्न ना यहां, शुद हवा, शुद पानी का वास, जहां आज भी कोयल की कूक और चिडियों की चींची यहां, यही मेरा गाव है, यही मेरा गाव है और अब मैं आपको सुनाती हूँ कि जब हम अपने बड़ों के साथ रहते हैं तो शायद हमें उनका महत तो पता नहीं चलता लेकिन जब वो चले जाते हैं तो क्या होते हैं जो मैंने महसूस किया और आप भी यही महसूस करते होंगे कि बड़ों के होने के बाद इक इतिहास खत्म हो जाता है इक वजुरुक के जाने पर गर का ताला थे वो, यादों की खान थे वो याद है मुझे याद है मुझे शादी ब्यार जनम दिन पर वो रटे रटाए गीत गाना, ठि ठोली करना, हसना और हसना पकड़ पकड़ कर ले जाते लोग, पूछते रिवाज हर मौके का, बच्चे भी न चूपते आते हर रोज मिश्री की डली लेने प्रसाद हे तू पोपले से मूँ से कुछ गलत शब्द बोलना फिर खुद ही हसना और इशारों से समझाना, कभी-कभी अपनी पुरानी तस्मीरें दिखाना, जिसमें हर पोशाक का बखान करना बताना, मक्की के दाने, गेहू का बूजा, चावल की खीर और दाल की कचोड़ी रात को बच्चों का दादी दादे को घेरना, उनसे धेरों का हानिया सुनना, उनके मूँ की तरफ एक टक देखना, बहुओं का बड़ी अचार लड़ों का अंदास पूछना कि किस अंदास से बनाएं, कितना कितना डालें, बेटों का दादी मा के नुस्खों से ठीक होना कभी राम लीला, तो कभी दंगल का बखान करना, अंग्रेजों की वक्त को का बताकर सीहर जाना फिर भोर में जल्दी उठना, वर रात को जल्दी सोना आज घर की दिवारों, किवार का फुस्पुसाना, वो आवास क्यों बंद हो गई, वो आवास कहां गुम हो गई, वो आवास कहां गुम हो गई, एक इतिहास क्यों खत्म हो गया, एक इतिहास क्यों खत्म हो गया और अब मैं अपने एक और कविता की हो जारी हूं, मेरे पार्थ, कभी-कभी सोचती हूं कि शायद हमारे बाद हमारा कुई नाम भी लेगा या नहीं, तो चलो, कुछ अक्षर हम अपने कविता में तो उतार ले हूं। मेरे बाद, बच्चो को बता देना, कुछ बातें मेरे बाद, मेरा सुबा उठना, नहाद होकर पूजा करना, फिर सबको जरूरत से खिलाना पिनाना, बुजुर्गों के पाउं छुना, दर्वाजा, खट-खटाना और मुस्कुरा कर खोलना मुझे ताई, चाची, दादी, आंटी नहीं सिरफ मुझे ताई, चाची, दादी पुकारना आंटी नहीं बता देना, काम करते वक्त मेरा कुछ गुन गुनाना ठपकियों से तुम्हें जगाना, दिन में कुछ उदेर बुन करना, फिर तुम्हें पढ़ाना कनखियों से देख सब की जरूरतें पूरी करना, तुमारे देर से आने पर तुमारा कान खींचना, बताना उन्हें सब दालों के नाम, बताना उन्हें सब नातों के नाम वो रिष्टे जो तुमने जिये और अब कोई नहीं जी पाएगा बताना उन्हें कटपुतली का नाच बताना उन्हें कटपुतली का नाच सपेरे की बीन और और सारंगी पर कालू की धुन शनी का दान और प्यारे का पान जो दुकाने होती छोटी छोटी उसके पारे में दिखाना उन्हें करोशिय का मेरा बुना रुमाल तुमारा छोट ऐसा मोजा और स्वेटर जो हाथों से बुना था कभी मैंने खिलाना पिनिया खिलाना पिनिया खीर फिरनी और आटे का हलवा छीन लेना चावमीन पीजा और बर्गर दिखाना मेरी तस्वीर और कहना ये मेरी मा है मेरी माम नहीं और अब हम चलते हैं कि एक माँ सुबह उठती है और सुबह उठके कौन-कौन सा वो काम करती है तो शैद हम अब पड़ाओ की और जा रहे हैं तो मेरी ये कविता है रिवाज जो काम घर में मा करती है वो एक रिवाज ही बन जाते हैं कि हमारे घर का ऐसा रिवाज है हम ऐसे बोलते हैं सुबह उठ बुहारना आंगन सुबह उठ बुहारना आंगन जाड़ना पूरा घर नहाध होकर दिया बाती जला नित ताकना इक बार सभी दर्वाजों की और जो अभी नहीं अपने वक्त पर चाय की चुस्कियों के साथ खुलेंगे वह आवाज आएगी मा क्या है सुबह सुबह ही चटर पटर करती हो नीद रही आती तुम्हें सुनकर अंसुना कर चल देती सुनकर अंसुना कर चल देती रसोई की और बनाती इन नाश्युक्रों के लिए नाश्युक्र यह नाश्युक्रे ही हुए ना जो अपनी मा का हमेशा उपहास करते रहते हैं कभी रोटी, कभी पराठा, और ठका लेती खुद को, सभी पेट भर खाते, पर उठते हुए, कभी कहना ना भोलते, मा मोटे हो जाएंगे, मा मोटे हो जाएंगे, कुछ हलका भुलका बना दिया कर, चुपचाप देखती, सोचती, उन दिनों को, जब हाथ में रोटी लिए, मक्खन की डली के साथ, रोली पोली बना, लल लड़कर, छीना जप्टी करते खाते थे ये बच्चे, अभी बासन भी न मज़ते, की दुपारा भूक भूक करते थे ये बच्चे, थमाते थी मक्कई, गेहूं का भूजा, साथ में च चाच, शाइद ये सचाई है सम्माओंगी, थमाती थी मक्कई, गेहूं का भूजा, साथ में चाच और चड़ाती चुल्ले पर, दाल की हांडी, बीनती चावल, गूंधती आटा, दोपहरी निपडते ही, शाम और फिर, रात कभ हो जाती, पता ही न चलता, आज कंधे पर कंप्यूटर का बैग ये निकलते, पूरा दिन कुर्सी पर बैठते, वजन बढ़ा लेते, गड़ाए आँखें सामने, अकड़ा लेते, हाथ पाओं, बढ़ा लेते अपनी तोंद, वो शिकायत करते, उसी मा से, जिसके हाथ भी जले, सिके, उनका पेट बरने के लिए, सुनकर सब की शिकायतें, फिर भी, मलाई उतार, गिलास भर, थमाती सब को दूद, और कहती पी लो, पी लो, इसमें अब मोटा होने का तो कुछ भी नहीं, मा जानती है सब, मा जानती है सब, दिवास, सब धंक, वो खिला ही देती है अमरित, जो आज नहीं, कल पता चलेगा उसके बच्चों को, जो कल पता चलेगा उसके बच्चों को, और अब मैं आपके साथ सांगा करूंगी, एक कवीता, मेरी कवीता हैं, कुछ खोड़ी सी हटकर हैं, तो ये कवीता भी मेरी है, खूंटी, आप लोगों ने देखा होगा, अब तो बहुत, मतलब आगे बढ़ गया टाइम, तो हम लोग अलमारियों में अपने कपड़े रखने लग गए, तो पहले साब हम खूंटियों पे ही तांगते थे, और अभी भी किसी गहर में चूटी चोटी जगा पर जिस खूंटि का मैंने इसमें उक्र किया है, वो खूंटी लकडी की होती थी, और आज भी पुराने घरों में पहाडों में भी आपको वो खूंटी मिलेगी, जिसके उपर हमारा लोया भी टंगता है, और टोपी भी टंगती है, हम अपना पजामा वगारा भी टंगते हैं, उस खूंटी की बात करके मैंने ये कविता लिखिया, तो मेरी कविता है, घर का गलियारा लांगते ही, खूंटी पर टंगा बाबु जी का कोट, छत्री और मेज पर पड़ा चश्मा, बर्षों से टांकते बाबु जी इस पर अपनी मौसमी पोशा कें, कभी कुर्ता पजामा, तो कभी भारी सा कोट, चुपचाप समेटे रहती ये खूंटी, उनका सामान, कभी खाली नहीं होती, कभी बाहर के कपड़े, तो कभी घर के कपड़े, जी चाहता वो बतियाए, सामने वाली से कभी, जिस पर टंगे हैं चुन्नू के खिलोंने, हब लोग कभी कभी किसी कुटी के उपर बच्चे के पॉलिफिन में डालके खिलोंने भी टांग देते हैं, जिस पर टंगे हैं चुन्नू के खिलाने उसकी सोच पगलास ही गई उसने जैसी बात करनी चाही उसकी सोच पगलास ही गई कि कैसा शोर बबुआ उतार रहा उस पर से बाबुजी के कपड़े कोई नहीं सुन रहा उसकी आवाज कोई नहीं सुन रहा उसकी आवाज ले जा रहे है बाबुजी को खुंटी चिला रहे है लेकिन बाबुजी अब नहीं रहे और उनको ले जा रहे है जो उसे अपना दोस्त समझते थे रो रही खुंटी पर नहीं पोँच रहा कोई उसके आंसु आवाज थीमे से आई एचने था-थÁमा उसे बар सों अंधेरी कोट्री में रहको by को दिवारों में बिंठ सांस ले चुप हो जा is जुप हो जा जै मैं तेरे साथ हूं हूँ जीवन भर याद कर दादा के समय कि us अनोंने हमें इकटा यहां बसाया था मैं सदैव तेरे साथ हूँ मत रो मैं सदैव तेरे साथ हूँ और अब हम चलते हैं एक फौजी की तरह है क्यूंकि आपको इस बताना चाहंगी कि मैं फौजी की पत्री हूं और मैंने आर्मी स्कूल में 26 साल अपनी से वाई अर्पित की हैं और मेरा पूरा जीवन जो है वो आर्मी में ही निकल गया और जैसे मैंने अपनी पहली कविता आपको सुनाई थी शहीद की मा और मैं आपको ये कविता भी सुनाना चाहूंगी अगर वक्त होगा तो कोई और सुनाऊंगी वरना मैं यहीं इसको स्टॉप करने फौजी फौजी भी एक इनसान है हमारी तरह फौजी भी एक इनसान है हमारी तरह जिसे हमारा समाच महज जिम्मेदारियों का गटर जबसता है वो करता है सदैव एक अलग सी उमीद तार्जुप तो तब होता है जब वह भी बना लेता है खुद को समाज के तमाम बाशिंदों से अलग और चल पड़ता है पीट मोड कर समाजिक भावनाओं की ओर से सिसक कर लंबा गुंगट भर लेती है प्रेय से आप लोगों ने देखा होगा कि सिसक कर लंबा गुंट भर लेती है प्रेय सी और मुँ बंद करे सिसक लेते हैं लाड ले कापती है मा की दुबली पतली दे कापती है मा की दुबली पतली दे और चुपके से पोंच लेता है दो मोती बापू किसी दरवाजे की ओट में कितने अलग हैं ये फरिष्टे हमसे जो अपने जिगर के टुकड़े को रोकते नहीं और भेज देते हैं हम सबों के लिए अंजान राहों पर बारूद के बिस्तर पर गोलियों के सामने धन्य है वो उन्हें मेरा शत्षत्रणाम उन्हें मेरा शत्षत्रणाम और अब मैं शायद आपको अपनी आखिरी कविता सुना रही हूँ पनगट सुने हो गए जब से दिये हैं पल्टे महौल ने सामाज को अब नहाती हैं गुसल खाने मेनारियां और पनगट सुने हो गए चल पढ़ते हैं नल सुबों शाम चल पढ़ते हैं नल सुबों शाम और चल नहीं पाती सिर पर घड़ा लिये सुन्दरी तब से वो रास्ते ही सुने हो गए मेरे पनगट सुने हो गए दूल मिटी से सनी कई ओखलियां कई चक्कियां सिसकती हैं चूडियों की खनन को वो क्या जाने कितने आंगन पायल की जनकार को तनस्ते सुने हो गए शुरू हुआ है सिलसला जबसे जमीन को हड़पने का चोटियों को क्या पता कितने घर सुने हो गए कितने घर सुने हो गए और आपको एक और कविता सुना सिप्तियू अगर वक्त है तो शायद मैं एक और कविता बोलू मेरी आखरी कविता हैं महल बहुत रंगीन सपनों का महल बहुत रंगीन सपनों का महल एक एक इच्छा की इंट लगाकर बनाया था मैंने बहुत रंगीन सपनों का महल एक एक इच्छा की इंट लगाकर बनाया था मैंने उस महल का आधार थे तुम पर क्यूं विकर गई गई मेरी महल की इंटे तुम संग अगनी फेरे लेते ही शायद तुम जहाक भी न पाए मेरे उस महल की खिड़की से चहूं और के चक्कर लगाते ही रहे समय का पहिया नीव सब कुछ कमजोर कर गए हिल गई नीव एक दिन हिल गई नीव एक दिन और तूट गई मैं फिर तुम ढूडने लगे उसमें अपनी उमुईदों के साए द्वस्त हो चुका है सब कुछ अब सिर्फ अफशेश बचे हैं मिट्टी से मिलने के लिए सिर्फ तुमारा ताकना ही रह जाएगा चूर चूर कुई इंटों को तूटते हुए दर्वाजों को और महल के उस बड़े दर्वाजे को जिस रास्ते से आये थी तो यह मेरी कविता थी कि हम कई बार कितनी सारी अपने सपने चुन लेते हैं और वो सपने हमारे पूरे नहीं होते हैं तो शायद कभी-कभी ऐसी भावनाई भी हमारी हो जाती है तो फिर हम कभी लोग तो उनको ऐसे वो केर लेते हैं और कुछ लोग जो हैं वो अपनी बावनाओं को किसी और धंग से को केरते हैं हम लोग जाज से किसी के घर में जाते हैं तो बच्चों को थोटी-चोटी बात के उपर डांट पड़ने लगती है कि तुम ये ना छेड़ो तुम ये ना करो ये ना करो तो मुझे अच्छी नहीं लगती हो तो मैंने उसको देखके भी एक कविता लिखी थी जिस कविता का शीर्ट तक था गर गर को घर ही रहने दो कोई शोरूम मत बनाओ शोकेस में टिके कीमती खिलाने नन्ने बच्चों की प्यारी ललचाई नजरे देदो उन्हें तोडने दो उनके बच्पन का हिस्सा उन खिलानों को बनने दो घर को घर ही रहने दो कुछ पल जीने दो जिसमें यह न जाने कहो जिसमें यह न कहो मत कर तूट जाएगा मत कर तूट जाएगा गुम हो जाएगा तुगिर जाएगा पापा की मार खाएगा लगाने दो चलांगे लगाने दो चलांगे गुद गुदे सोफे पर मत रोको उसे, मत रोको उसे सिल्वटों के डर से खाने दो हाथ से चावल, लिप्टाने दो मूँ दूद दाल से, पहनने दो उसे उल्टे सीधे कपड़े और उल्टे जूते मुझे बाचो ये सब करने पर उसके आतम विश्वास के क्षण, मत रोको हर बात पर उसे स्वचंद रहने दो उसे स्वचंद रहने दो, घर को घर करूँ, घर को घर ही रहने दो, ये क्षण लोट कर कभी नहीं आते ये क्षण लोट कर कभी नहीं आते, यादें रख लो, सभी सहेज कर, कभी उन क्षणों के लिए, जब हम अव्यवस्थित होंगे, और ये नन्ने बालक व्यवस्थित हम बाते करते हैं न, कि छोटा था तो ऐसे करता था, वैसे करता था, तो हमें इन्हें बार-बार नहीं रोपना है दिखाना, बताना, पोपले मुँ से, उनकी ये शरारते हैं, कि वो भी बनाएं अपनी अलाद को, स्वतंत्र, वो घर को, घर ही रहने दो, बस घर को, घर ही रहने दो, कोई शोरूम मत बनाओ, कोई शोरूम मत बनाओ और, शायद मेरी आखली कविता होगी है, वो माई और ये बिल्कुल मैंने एक सच्ची अपने एक्स्पिरियंस के उपर लिखी है, मेरी एक फ्रेंट थी, मैं उसके घर गई, बहुत बरसों के बाद तो मैंने जो उसकी हालात देखे, उसके उपर ये कविता लिखी, बरसों बाद जाना हुआ उस घर में, खट-खटाया की वाड़, वो न थी वहाँ, वो न थी वहाँ, बड़ी बहु ने खोला कमरा, बड़ी बहु ने खोला कमरा बताया, अम्मा बाहर वाले कमरे में है, अम्मा बाहर वाले कमरे में है, दलान पार कर पहुँची, आ, भूस वाला कमरा, भूस वाला कमरा, वो अम्मा की खटिया, मुझे देख, कहा बिठाओं, का प्रश्न कौंद गया, उसके मुख पटल पर हाथ पकड मैं बाहर वाली खटिया तक आई उन्हें भी बिठाया वो खुद भी बैठ गई वह पानी लाई वो बताने लगी ब्या दिये उसने अपने सारे लड़के ब्या दिये उसने अपने सारे लड़के एक एक कमरा दे दिया सब को दिखाने लगी अपनी शादी का संदूक जो कोने सी जाक रहा था उपर संदूकड़ी जिसमें पहरा दे रहा था पुराना ताला वै उठी और दिखाने लगी बहुओं के सजे कमरे सीहर उठी मैं कि वै नीव का पत्थर जो किसी को दिखता ही नहीं पर थामता सारी इमारत क्यों नजर अंदाज कर दिया जाता क्यों नजर अंदाज कर दिया जाता है आज जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो हमारे जो बुजर्ग होते हैं उनकी यही हालत देखी जा रही है अब मैं आपको एक और अपनी रचना सुना रही हूँ आस निकल गई पूरी जिन्दगी कल की आस पर कभी तो सूरत चंकेगा कभी तो सूरत चंकेगा डेगा मेरी छुपी हुई दबी हुई इच्छाओं को गर्महट वो पूरी होंगी वो छोटी छोटी बातें जो सोची थी कभी मैंने और जो सोची गई दब गई फिर कभी जुबान पे नहीं आई वक्त रेट सा फिसलता कई परतें चड़ा गया जीवन की चादर पर कभी बचपन कभी जवानी कभी बचपन कभी जवानी कभी मां कभी पत्नी कभी लूटता रहा ये संसार मेरी भावनाओं का खजाना और आगई मैं जीवन के अंतिम छोर करूँ जहां कभी नहीं आती सूरज की गर्मी चांद की ठंड़क और तारों की चाओं तो ये थी मेरी कुछ कविताएं आप सबको मेरा सादर नमस्कार और मैं चाहूंगी कि हमारा जो युवा वर्ग है वो अच्छे से अच्छा लिखें और हमारा जो समाज है वो कवियों पर और लेकों पर सलता है तो मेरी ये एक आंतरिक इच्छा है कि हम सब अच्छा लिखें और ऐसा लिखें जो की चाहर लोगों के बीच में सुनाया जा सकें तो मेरा आज का आज मैंने अपनी जो भी कविताएं सुनाई अगर मुझसे कहीं भूल हो गई हो तो मैं सोचती हूँ कि आप लोगों जो किशामा करेंगे लेकिन अपनी तरफ से ये था कि मैं अपना अच्छे से अच्छा आप लोगों के सामने रखों तो जाते जाते अगर आप कहें तो एक छोटी सी कविता और सुना जाती हूँ ये क्या हो गया ये क्या हो गया बरसों पहले घूंगटोड़े प्रवेश इस दलहीज का दिया गया मुझे साथ वाला कमरा सुन्दर सा कमरा बहुत बरस बीत गए उसमें बहुत बरस बीत गए उसमें आज भी मेरे मानस पटल पर बिकरे हैं बच्चों के खिलोने उनकी किलकारियां, किताबें और कपड़े रात के गीले बिस्तर नहीं सूखे हैं अभी तक यादें आंसु बनकर कई बार बहती हैं दिन में साथ वाला मान जी बाबुजी का कमरा जिसमें दो खटिया एक मेज उस पर गिलास और पानी कुछ जोड़ी कपड़े जूते और कोने में मंदिर मनोरंजन के लिए रात को बच्चो संग खेलना उन्हें कहानी सुनाना लोरी दे दे कर वक्त की रफ्तार ने आदबोचा बाल सफेद दात कम और भाशा सेहन सी गई मेरी गर में फिर से नई बहु आई कि मेरे हाथों ने कमरा खाली कर दिया आ गए हम साथ वाले कमरे में जहां कभी मा बापु रहते थे बिच्ची थी आज भी दो खटिया मेज वह मंदिर भर आया मन भर आया मन ये सोच कितनी उम्र है इन चीजों की जो पीडियां बदल कर भी अशांत नहीं होती सिखाती है हमें सबक ये ही दुनिया का चक्र व्यू है जहां से शुरू करते हैं आखिर वही खत्म करना पड़ता है आखिर वही खत्म करना पड़ता है जै हिंद जै भारत